Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, वैकेंसीज का अपडेट एक बार फिर से लेकर आए हैं और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईसीएमआर के द्वारा जारी वैकेंसी के अपडेट के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर ऐसी कौन सी पोस्ट शामिल है जहाँ पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, वैकेंसी का नोटिफिकेशन आप सभी के सामने है। यहाँ पर देखेंगे नेम ऑफ द प्रोजेक्ट, या आपका प्रोजेक्ट का नाम लिखा हुआ है। Name of the post project scientist B laboratory and non medical, ये आपका पोस्ट है। Place of interview I C M R N I E, यहाँ पर आपका इंटरव्यू होगा। डेट ऑफ इंटरव्यू का जो डेट रखा गया है उन्नीस मई दो हज़ार तेईस। Number of post and category, एक पोस्ट है जनरल कैटेगरी से है। और पोस्टिंग आपका कहाँ रहेगा, I C M R N I E, ठीक है। और बात करते हैं कि इसके लिए आवश्यक योग्यता क्या मांगी गई है। दोस्तों देखेंगे यहाँ पर फर्स्ट क्लास मास्टर डिग्री होनी चाहिए माइक्रोबायोलॉजी या फिर मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी। यदि किसी के पास में M S C M L T है तो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है, ठीक। और वेतन अड़तालीस हज़ार रुपये पर मंथ रहेगा। ये M S C M L T के लिए था, इसलिए हमने आपको अपडेट देना ज़रूरी समझा। आपका नेचर ऑफ ड्यूटीज़ क्या है और अभी आपका प्रोजेक्ट तीन महीने के लिए है, इसको आगे एक्सटेंडेबल कर दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर स्पष्ट लिखा है इन्होंने। अगला पोस्ट है वही one heart project technical assistant lab, ठीक है, एक पोस्ट है। अठारह मई को आपका इंटरव्यू रहेगा। यहाँ पर भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट मांगा गया है। ये आपका ग्रेजुएशन से है माइक्रोबायोलॉजी या फिर graduation in medical laboratory technology, और साथ में आपको तीन साल का एक्सपीरियंस लगाना पड़ेगा, ठीक है। यदि है तो आप इस पद पर अप्लाई कर सकते हैं। इसका वेतन रहेगा दोस्तों इकतीस हज़ार रुपये पर मंथ, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अगला पोस्ट दोस्तों प्रोजेक्ट टेक्निकल असिस्टेंट लैब, यहाँ पर जनरल कैटेगरी से एक पोस्ट है और वन हार्ट आपका ये प्रोजेक्ट का नाम रहेगा, ठीक है। और इसकी क्वालिफिकेशन देखेंगे, सेम क्वालिफिकेशन यहाँ पर भी रखी गई है, graduate in microbiology medical laboratory technology, साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस या फिर M S C M L T है तो आप अप्लाई कर सकते। प्लेस ऑफ पोस्टिंग आपका यहाँ रहने वाला है M R H R U Kallur Tirunelveli government primary health centre campus, ठीक है, तमिलनाडु में ये आपका प्लेस ऑफ पोस्टिंग रहेगी, ठीक। और एज लिमिट तीस साल है और कैटेगरीज वाइज रिजर्वेशन के आधार पर आपको कुछ सालों का छूट मिल जाएगा। वेतन इकतीस हज़ार है और आपका जॉब का दायित्व क्या है, नेचर ऑफ ड्यूटी यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। और ड्यूरेशन सबका सेम है, अभी तीन मंथ के लिए, आगे उसको भी रिन्यूएबल कर दिया जाएगा। आगे देखेंगे, आगे बढ़ चलते हैं।
ये आपका देखेंगे यहाँ पर एक पोस्ट है, प्रोजेक्ट जूनियर नर्स की है। एक पोस्ट है जनरल कैटेगरी से, सोलह मई को इसका इंटरव्यू रखा गया है और इसकी जो क्वालिफिकेशन दोस्तों high school plus A N M plus पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग रहा है। यदि किसी के पास में ए एन एम प्लस पाँच साल का एक्सपीरियंस है वो अप्लाई यहाँ पर कर सकता है। ठीक है, नोट में लिखा हुआ है जी एन एम वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ चलते हैं। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, name of the post project technician third lab की पोस्ट है और तिरुनेलवेली आपकी पोस्टिंग रहेगा एंड इंटरव्यू भी आपको वहीं रहेगा। ठीक है, और इसकी क्वालिफिकेशन दोस्तों देखेंगे ट्वेल्थ पास साइंस सब्जेक्ट से एंड दो साल का dmlt का डिप्लोमा मांगा गया है। तो यहाँ पर ट्वेल्थ प्लस dmlt वाले अप्लाई करेंगे और इनका वेतन क्या रखा गया है, अठारह हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से रहेगा। ठीक है दोस्तों, और ये एक आपकी पोस्ट है मल्टीटास्किंग फील्ड की पोस्ट है, सोलह मई के इनका भी इंटरव्यू है और यहाँ से हाई स्कूल से आप आवेदन कर सकते हैं। पंद्रह हज़ार आठ सौ आपका मंथली का वेतन रखा गया है। एक और multi tasking staff की पोस्ट है, सेम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया, पंद्रह हज़ार आठ सौ पर मंथ के हिसाब से पोस्ट आपकी रहेगी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ चलते हैं। इसमें कुछ पोस्टें ऐसी हैं एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट की हैं जहाँ पे सोशल वर्क और एमएससी लेवल की हैं। आगे बढ़ जैसे देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह की है। आगे बढ़ते हैं, ये आपका computer एप्लीकेशन, किसी के पास में computer का डिप्लोमा है तो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। और ये आपका प्रोजेक्ट टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट है दोस्तों। यहाँ पर ग्रेजुएशन होना चाहिए माइक्रोबायोलॉजी से या फिर मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी से और प्लस तीन साल का एक्सपीरियंस, तो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। एमएससी एमएलटी वाले भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक दोस्तों, और भी पोस्ट है यहाँ पर Lab Technician की, देख लेते हैं एक बार और कंप्लीट इसका नोटिफिकेशन में कौन कौन सी पोस्टें शामिल की गई हैं। हम्म, यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, name of the project technician third field की पोस्ट है, पंद्रह मई को इसका इंटरव्यू रखा गया है। और दोस्तों यहाँ पर देखेंगे चवालीस पोस्टें हैं और एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करेंगे दोस्तों, ट्वेल्थ पास साइंस सब्जेक्ट से होना चाहिए एंड दो साल का पैरामेडिकल के डिप्लोमा मांगा गया है। यहाँ पर Lab Technician, radiology वाले, फिजियोथेरेपी वाले, Optometry वाले, ए एन एम नर्सिंग वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, चवालीस पोस्ट है यहाँ पर दोस्तों और कैटेगरी में भी डिवाइड किया गया है। ठीक, और इनका जो वेतन है अठारह हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से रहेगा। ये आपका रिजर्वेशन वाइज एज लिमिट रखी गई है।
डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट है, प्रोजेक्ट जूनियर नर्स की पोस्ट है। तो यहाँ पर भी ANM प्लस पाँच साल का एक्सपीरियंस वाले अप्लाई करेंगे। अठारह हज़ार रुपये मंथली वेतन है। ठीक है दोस्तों, तो ये इस तरह की आपकी पोस्ट है, यहाँ पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। लैब वाले भी यहाँ पर अप्लाई करेंगे। एक पोस्ट और है यहाँ पर देखें, प्रोजेक्ट टेक्नीशियन थर्ड लैब, सत्रह मई का इंटरव्यू है, एक पोस्ट है यहाँ पर। Twelfth pass plus dmlt वाले अप्लाई करेंगे। और ये आपका place of posting Tirunelveli district Tamil Nadu की है। ठीक है, अठारह हज़ार मंथली आपका वेतन रहेगा। ठीक दोस्तों, और नीचे आपका application form for the project post है, ये आपके एप्लीकेशन फॉर्म है। इसको पहले से आपको फिलअप करके नहीं भेजना है, इसको आप डाउनलोड करें, इसके बाद इसको फिलअप कर लें। और जिस दिन आपका इंटरव्यू है, जिस पोस्ट के लिए आप जा रहे हो, हर एक पोस्ट के लिए एक अलग इंटरव्यू रखा गया है, अलग डेट दी गई है। तो जिस पोस्ट के लिए जिस दिन आपका इंटरव्यू है उसी दिन आपको सुबह उपस्थित होना है। जैसे कि आप देख सकते हैं प्रोजेक्ट टेक्नीशियन थर्ड के लिए यहाँ पर सत्रह मई को इंटरव्यू है। कहाँ प्लेस ऑफ पोस्टिंग, आपका पोस्टिंग कहाँ रहेगा, और ठीक है, इस तरह से पूरा डिटेल उन्होंने दिया हुआ है। तो इसको आप पहले केयरफुली रीड करें। ठीक है, और बात कर लेते हैं कि यहाँ पर अदर स्टेट के आवेदन कर सकते हैं यहाँ पर नहीं, बिल्कुल कर सकते हैं। ICMR Indian Council of Medical Research N I E National Institute of Epidemiology के द्वारा वैकेंसी निकाली गई है। ठीक दोस्तों, और डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू है, पहले से कोई आवेदन नहीं करना है, आपको दिए गए डेट पर सुबह उपस्थित होना है साढ़े नौ बजे से लेके दस बजे तक। ठीक है, वहाँ पर आपका जो भी आपके डॉक्यूमेंट हैं, जो भी आपके संबंधित एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हैं, सब लेके जाना होगा। ठीक दोस्तों, और इसकी लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लें और डाउनलोड करने के बाद पूरा इसको पढ़ें, उसके बाद आप आवेदन करें। ठीक दोस्तों, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर ऑल इंडिया स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं तो भारत के सभी के लिए बेनिफिट होगा, सभी अभ्यर्थियों के लिए बेनिफिट नहीं हो सकता क्योंकि पोस्ट कम है। लेकिन जो तमिलनाडु के राज्य के हैं, वहाँ के आसपास के हैं, उनके लिए काफ़ी बेटर है, वो अप्लाई कर सकते हैं। ठीक दोस्तों, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.